डीडी किसान बदलते भारत की शान जब नाओ जल में छोड़ दी तुफान में ही मोड़ दी देदी चुनौती सिंधु को तो पार क्या मजधार क्या और यही कोशिश आप जानते ही हैं हर मंगलवार और गुरुवार को बिना किसी गैप के मैं गरता हूँ नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना फेवरिट शो जिसका नाम है सच के साथ आपके साथ मैं हूँ घंशाम उपाथिया है तो चलिए ना सच की रहा में एक बार फिर हम और आप साथ साथ चलते हैं कुछ वादों के साथ, कुछ संकल्पों के साथ, कुछ चुनोतियों के साथ भी और वो सारी चुनोतिया सर्फ यहां पूरी होती है मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि अतरंगी दुनिया की सतरंगी खबरों से दूर दूर तक हमारा कोई वास्ता नहीं है हमारा वास्ता, हमारी concern, हमारी subject सिर्फ आप है यकीन मानिए, सिर्फ आप है आप इसे जुड़ी हुई हर खबर हम आपके लिए लाते हैं और बहुत उहापों में, बहुत जल्दबाजी में नहीं डिटेल के साथ, विशलेशन के साथ ये समझते हुए और कभी-कभी आपको समझाते हुए भी कि ये खबर आपके लिए जानना कितना जरूरी है अब सच के साथ को तो आप समझ चुके हैं ये साथ महिनों पुराना हो गया है लेकिन आज जिस विशे पे हम बात करेंगे वो बात है भारतिय चात्र, विदेश यूनिवसिटीज और एक ऐसे कोर्स की जो वाकई अब हतप्रभ करने लगा है लोगों को अक्सर जब हम बात करते हैं भारतिय चात्रों की विदेश जाने की तो हम क्या बात करते हैं? management की बात करते हैं, IT courses की बात करते हैं, doctorate की बात करते हैं, लेकिन यह सारी बात यह तो आपको पता हैं, लेकिन अब साथ समंदर पार रुख करने रगा है भारती चात्र कृषी के लिए, खेती के लिए, किसानी के लिए, क्योंकि असल में यही तो नीव है हिंदूस्तान की, भ बढ़ाई अब भारत में करेगी सिचाई तो फिर रंग चोखा ही चोखा होगा मंगलवार और गुरुवार को इसी रंग को और चटक और प्रगाण बनाने की कोशिश हम करते हैं हमारे इस कोशिश में आप रहते हैं और इस कोशिश में मेरे साथ जी हाँ देश का सर्वोत्तम पैनल रहता है जो इस रिपोर्ट के बाद आपके साथ जुड़ता है हमेशा की तरह कहूँगा मेरे शो की रवायत है कि एक रिपोर्ट आपको दिखाऊँगा उसके बाद जब लोटूँगा तो फिर आती विश्यस्ट महवानों का उतक्रिष्ट पैनल मेरे साथ होगा शुरुआत करते हैं इस रिपोर्ट के साथ आप देख रहे हैं सच के साथ भारतिय चात्र विदेश में आमतोर पर ऐसे विश्यों की पढ़ाई करते हैं जिनकी डिमांड दुनिया भर में होती है जैसे computer science, engineering, management course इन courses की फीस्वी लाखों रुपे में होती है भारतिय चात्र इन courses पर इतना ज्यादा पैसा इसलिए खर्च करते हैं क्योंकि उन्हें मालूम है कि ये courses उन्हें आसानी से नौकरी दिलवा देंगे लेकिन भारत में खेती किसानी की बदलती हुई तस्वीर को लेकर अब चात्र खेती किसानी को अपने करियर की तौर पर चुनने लगे हैं और इन दिनों चात्र ऐसे भी सब्जेक्ट्स की पढ़ाई कर रहे हैं जो थोड़ा हट कर है भारती चात्र खेती किसानी और उससे जोड़ी फील्ड्स के बारे में पढ़ने के लिए विदेश जा रहे हैं वो समझ चुके हैं कि खेती से वो किस तरह से अपने करियर को सवार सकते हैं और एडवांस लेवल पर की गई पढ़ाई अपने देश में खेती के कई आयाम कड़ने के लिए कितनी मददगार हो सकती है खेती किसानी को लेकर हर दिन नए नए तरह के प्रयोगों से भारत ने वैश्विक मांचित्र पर कई बेंचमार्क सेट करने शुरू कर दिये हैं और सफलता की इसी रफ़तार को बढ़ाने के लिए अब चात्र इसकी पढ़ाई के लिए विदेशों का रुख कर रहे हैं अब खेती में भी कंप्यूटर सेंसर से लेकर ड्रोन जैसी चीजों का इस्तिमाल हो रहा है विदेशों में खेती के फील्ड में रिसर्च बढ़ गई है अग्रिकल्चर साइंसेस से लेकर फूट साइंसेस जैसे कोर्सेस में चात्रों की रुची काफी ज्यादा बढ़ गई है इसके पीछे यूरोपियन यूनियन के फार्म टू फोक रनीती और कैनेडा की एग्री फूट पाइलिट यूजनाओं की भी बड़ी भूमी का बताई जा रही है कुछ आकड़ों की बात करें तो आकड़े बताते हैं कि 2020 से खेती और इससे जोड़ी फील्ड में एड्मिशन के लिए पूश्ताच में हर साल 30 फीसदी का इजाफा हो रहा है 2023 में ये आकड़ा 75 फीसदी तक पहुँच गया युवा खेती को ऐसे फील्ड की तोर पर देखते हैं जहां टेक्नलोजी, सतत्विकास और ग्लोबल फूड सिक्यूरिटी का मेल हो रहा है आपको बता दें कि एग्रिकल्चर साइंस से लेकर फूड साइंस जैसे कोर्सिज छात्रों की पहली प्राथमिकता है हम सब जानते हैं खेती एक ऐसी जरूरत है जिस पर देशी नहीं दुनिया का पालन पोशन निर्भर करता है ऐसे में खेती की मांग और इस क्षेत्र में करियर हमारे देश के विकास के लिए एहम हो सकता है चात्र प्रिशी को एक नए नजरिये से देख रहे हैं जो प्रोध्योगिकी, स्थिर्ता और वैश्विक खादी सुरक्षा को जोड़ता नजर आता है और यही नया नजरिया भारत के लिहास से फाइदे का सौधा हो सकता है फिशी की फिल्ड से जूड़ी पढ़ाई के लिए कैनेडा, न्यूजिलेंड और उस्टेलिया जैसे देश काफी ज्यादा पॉपिलर हो रहे हैं इसके अलावा नीदलेंड में भी भारतिय पढ़ाई के लिए पहुच रहे हैं यहाँ पर छात्रों को एग्री बिजनेस, फूट सिक्योरिटी और परियावरणिय स्थिर्ता जैसे विशेश कोर्सिस की पढ़ाई का आप्शन भी मिलता है कैनेडा में पढ़ाई जाने वारे कोर्सेज में छात्रों को फार्म मेनेजमेंट, फूट प्रोसेसिंग और एन्वार्मेंट कंजर्वेशन जैसी चीज़ें पढ़ाई जा रही है अमेरिका में भी छात्रों को क्रिशी से जुड़ी फील्ड की पढ़ाई का मौका मिल रहा है तो आज सच के साथ कारिक्रम में यही जानने की कोशिश करेंगे कि खेती के बदलते स्वरूप को जानने के लिए एडवांस लेवल पर की जा रही छात्रों की यह तैयारी कितनी जरूरी है और साथ ही यह भी जानने का प्रयास होगा कि युवाओं की तैयारी भारत की क्रिशी स्थिती में किस तरह से बदलाओ ला सकती है तो चलिए आज इसी विशे पे थोड़ा नजदीक से समझने की कोशिश करते हैं और यह बताएंगे और खुद भी समझेंगे कि भाई बाहर जाकर पढ़ाई करना और फिर देश में आना कितना इंपक्फुल कितना फ्रूटफुल हो सकता है और यह सारी बाते मैं तो आपसे करूंगा ही लेकिन मेरे साथ बेहत खास मेमानों का खास पैनल जुड़ रहा है तारुफ मैं आपका एक एक करके कराता हूँ मेरे साथ जुड़ रहे है डॉक्टर हर्शवर्दन जौधरी असोसियर डीन आई सी ए आर आई डॉक्टर साहब बहुत बहुत स्वागत हमारे शो में मेरे साथ रोहताश जुड़ रहे है अकस्ता मेरे शो में आते हैं बेबाकी से अपनी बात रखते हैं क्रिशी चातर है रोहताश बहुत स्वागत आपका और अविनाश चंदा मेरे साथ जुड़ रहे हैं जौनलिस्ट हैं और इनालिसिस के साथ आप लोग के साथ अपनी बात करते हैं आज भी अविनाश ऐसा ही करेंगे मैं उम्मिद करहूं और मेरे साथ चाया भांती जुड़ रहे हैं CEO Founder of Vetware चाया जी बहुत अस्वागत आपका पहली बार आपर आ रहे हैं मैं उम्मिद करहूं कि पहली बार वो इंपक आप छोड़ेंगे कि फिर यह मुलाकातों का दौर चलेगा शुरुआत सबसे पहले डॉक्टर हर्शुरधन आपी से विदेश भारतिये चात्र और साथ में जुड़ते हुए नाम जो अक्सर हम सुनते थे कम्प्यूटर साइंस, मेनेजमेंट, आईटी, डॉक्टरी भी लेकिन अब क्रशी पढ़ने के लिए, खेती पढ़ने के लिए कुछ दिनों तक तो यह भ्रांती थी, यह माना जाता था अब यह खेती किसा नहीं वो कर रहा है जो कुछ नहीं कर पा रहा है सारी बदलते भी भारत की बदलती हैं, खुबसूरत तस्वीर हैं? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा है, कि जब हम क्रशी की बात करते हैं, तो अक्सर पहले हम सोचते थे, क्रशी एक अलग से बिसा है लेकिन आज कल क्या है, कि सारी जो सिक्षा होती है, वो हमारी multi-dimensional हो गई है जब हम क्रशी की भी बात करते हैं, तो इसमें क्रशी के साथ तकनीकी का समावेश हो रहा है आज का किसान, हमारा बदलता हुआ जो किसान है, जो हम modern और हम आधुनी किसान के जो बात करते हैं, तो तकनीक आधारीत होती है इसी प्रकार से जो हमारी क्रशी की सिक्षा भी है, वो अलग-अलग विशियों को अपने आप में समाहित करके जो तकनीक आधारित सिक्षा हो रही है और इसी में सबसे जो important चीजी है कि इसमें अब हमारा skill based यानि आपने क्या skill अपने आपको किया है आपने कौन सी तकनीक सीखी है जिसका कि आप उपयोग खुद भी कर सकते हैं या आप अपने किसानों को वो तकनीक आप उनको बता सकते हैं जिससे हमारे किसान उसका खेती में प्रियोग कर सकते हैं या उस तकनीक के आधार पे आप क्या market में या क्या ब्यवसाई करने में आप किसी की मदद करते हैं जिससे कि किसानों की आमदनी बढ़ती है इन सभी आयामों को अगर हम जोडते हैं, तो इसमें हमें लगता है कि हम अच्छी से अच्छी और उन्नत से उन्नत टक्नीक हम कहीं से भी सीख सकते हैं. जैसे भी आपने बात की कि चुकि हमें विदेशी शिक्षा कि हमें बहुत सारे चातर उहां जा रहे हैं. अगर वह और भी अगर उननत टेक्नीकी अगर सीखना है खास करके जो हमारे सोग चात्र है तो आम तौर पे भारत सरकार भी उनको मदद करती है उनको fellowship प्रवाइड करती है जिससे कि वो विदेशों में जाके अपनी जो रिसर्च है या अपना जो अंसंधान है उस कारी को वो करते हैं फिर वहां से वो डिगरी लेके पुना हिंदुस्तान के जो किसान है इनकी मदद करने के लिए वापस आते हैं हर साल भारत सरकार भी ऐसे चातरों को प्रेडित करती है और जो हमारे बहुत अच्छे चातर होते हैं वो भी अक्सर विदेश जाके कुछ छे महीने के लिए एक साल के लिए जो इंटर्ण सिप है या सौट टर्म ट्रेनिंग है या पूरे तीन साल के लिए भी वो पी करसी सिख्चा को हम देखते थे तो हम यह सोचते थे किसमें सिर्क कैसे उगाना जाता है इसको हमें सीख्चना लेकिन अब करसी का रूप स abbiamo कि बह जितने हमारे इंटर्ण वियोर जितने हमारे उध्यमी है आम तोर किसानों की भी जो उत्पाद होता है उनको अगर आप मार्केट में रखते हैं उसके बदले आपको वो पैसा देते हैं तो इस तरीके की जो सारी चीजें हैं वो हम आपस में मिल गई है इसलिए हमें ये ध्यान देना है कि हमें तकनीकी और शिक्षा जो हो जितनी क्वालिटी होगी जितनी उसमें अच्छी गुनवत्ता होगी चाहे अदूसरा हम एक और कहना चाहते हैं जैसे आप सब लोग कहते ह खे चाहे तो हम सिक्षा कहीं से ऑन-लाइन के माध्याम से हम सिक्षा ले रहे हैं हम खुद वहां जाके भी अगर प्रयोग या उसका उपयोग भी हम पूरे ग्लोब पूरे विश्व के लाव के लिए भी कर सकते हैं खास करके जो हमारे भारतिये किसान हैं इनको हम अधिक से अधिक पहुंचाने की तो बड़े कहनवास पे बड़ी तस्वीर आज शो में हम उकेरने की कोशिश करेंगे और प्रवर्ती में इस चीज में कितना बगलाव आप महसूस कर पाते हैं पहले में और अब में चीज़े बदल रही हैं रोहताश जी सर आपने बिल्कुल ठीक है कि जैसे पहले इतनी अपोर्चुनिटीज नहीं थी बाहर जाने के लिए पर जैसे कि और जो कंट्रीज है वो ड जो सोथ करता है और वहां पर जाकर जिस परकार से वो रिसर्च कर रहे हैं जी अगर उसको हम समझते हैं तो उसके द्वारा अगर उस टेकनिक को हम इंडिया में लेकर आते हैं और वो हमारे किसानों के लिए जो उपयोगी रहती है तो उसके लिए आजकल आईसे आर जो है वो फेलोशिपी परवाइड करता है जिसे ICR की इंटरनेशनल फेलोशिप है नेताजी सुबाष फेलोशिप जो क्या की 30 स्कॉलर्स को पर पर यह पर पर पैसे दे सकते हैं और उसके साथ वहां पर अच्छा रिसर्そうですね कर कर फिर बारत में आकर उस तकनीक को हम you में लेकर हमारे किसानों की जो आमदनी जो हमारा मुक्य लग से है वो है हमारे किसानों की आमदनी हम किस परकार से बढ़ाए वो हम बढ़ा सकते हैं ठीक है चाय भी हमारे साथ है तो चाय अक्सर किसानों को लेके हम जो समझते हैं और जो कहते हैं यही कि भी जमीन के सीने को चीर के सिर्फ बीज नहीं किसान बो रहा है उस बीज के साथ सपने बो रहा है, उम्मीद बो रहा है अब माना जाए उन सपनों को, उन उम्मीदों को पर लगने रगें और बड़े पर लग रहे हैं जो हम अच्छे तोर पर समझ सकते हैं आपका analysis क्या है, ति बड़ी company आप चला रहे हैं, CEO हैं, founder हैं, और आप खुद San Francisco से पढ़ी हैं, ये फर्क डालती है चीज़ें? जी, देखे, जब हम क्रिशी science की बात कर रहे हैं, विज्यान की, इसमें भारत काफी सालों से बहुत ही नेतरत्रों का काम कर रहा है, लेकिन जब हम सरल सी चीज़ों के बारे में बात करते हैं, जैसे कि मृदा, मृदा के अंदर जो आज की तारिक में जो उर्वरता हमारी घट जरूरत है, ऐसा नहीं है कि कई बार हमारे पास science नहीं है, क्योंकि हमारी संस्ता में हम लोग जलबायू परिवर्तन और क्रिशी पे और प्राकृतिक क्रिशी पे बहुत काम करते हैं, तो हमने ये देखा है कि कई बार science बहुत बढ़िया है हमारे पास, पर उसको सही प्रका या भूजल के सर को बढ़ाने के लिए क्या करना है, जै विविदता खतम हो रही है, हमारी pesticides में बहुत प्रॉब्लम आरी है, इंडिया में बहुत पेस्टिसाइड यूज़ कर रहे हैं, ये सारी चीजें हैं जूडी हुई किसान के खुद के विहवार से, उसकी आदतों से, उन आदतों को जब तक हम नहीं बदल सकते और उस science को जब तक हम सही तरह की advice से नहीं connect कर सकते, तो जो कुछ हम करना चाहते हैं, वो एक उपरी सते पे रह जाता है, तो जब क्रिशी के students, क्योंकि मैं भी खुद बाहर की पढ़ी हुई हो, और मैं जब आई वापिस, तो मु multidisciplinary approach जिसको कहा जाता है, कि एक इनसान सिर्फ क्रिशी science के बारे में नहीं पढ़ रहा है, पर उसको business में किस प्रकार से ढाला जाए, उसको communication में किस प्रकार से ढाला जाए, ये सारी skills की भी बहुत जरूरत है इंडिया में, वो यहारे की नहीं उपा रहा है, यहां पे evidence-led communication, जिसमें आप evidence भी generate कर रहे हो research में, आपको आप में विश्वास भी आया है कि आपकी quality बहुत बढ़िया है, information की, और आपने काफी सारे tools आपने use कर लिये हैं, जो आपको इस science को किसान के context में, उसके संधर में communicate करने की मतलब एक शक्ती दे रहा है, तो मेरे खहाँ से वो एक holistic model निकल के आता है, जिसकी क्रिशी में बहुत ज़्यादा जरूदत है, लेकिन चाहिए mindset होता है, जब भी कोई परिवार में बच्चा होता है, तो कोई parent ये कहते हैं, मुझे कम से कम नहीं सुनाई दिये, कि भई तू बढ़ा होगा, तो तू खेती किसा नहीं करेग अक्सर हम बच्चों को ये कहते हैं, तो रॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, या कुछ और फिल्ड बताते हैं, लेकिन अब जो ये perception बदला है, और जैसे खुद आप एक example है, तिमनी संस्ता चला रही है, इस perception के बदलने में, क्या हम वो सारी कामयाभी हासिल कर चुके हैं, जो exact कामयाभी के figure तक हमको ले जाता है, या अभी धीरे-धीरे-धीरे कुछ बदलाव हो रहे हैं, जो कुछ-कुछ समय में हम पूरी तरीके से समझ पाएंगे, देख पाएंगे. जी देखे, इसमें बदलाव तो हो रहे हैं, एक तरफ जरूरत है, एक तरफ एक प्रकार की देशभक्ती भी है, और एक तरफ है बिजनस ऑपरचिनिटी, वो तीनों चीज़ें एक तरह से कनवर्ज कर रहे हैं, नीड है क्योंकि क्लाइमिट चेंज के इंपक्स बढ़ते ज टैकल करने में मजबूत ही देगा, तो कई लोग समझ रहे हैं कि अब टेक्नोलोजी को समझ के शायद इन प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, इसलिए जरूरत के लिए काफी नई फील्स तयार हो रहे हैं, जिसमें स्टूडेंस अग्रसर हैं आगे जाने के लिए, यह में एक बहुत बड़ी ऑपरचुनिटी भी है, टेक्नोलोजी को सही प्रकार से यूज किया जाए, और मिट्टी की उरवर्ता बढ़ाई जाए, जल का एक प्रकार से संग्रक्षन किया जाए, तो यह काफी हद तक भारत नेत्रत्र पूरे दुनिया में दे सकता है, इस इंक्वाईरी की, पूछता जी कहा क्या हो सकता है, किस तरह का कोर्स हो सकता है, उसकी संक्या तीस प्रतिशर्त थी, लेकिन ये दोजार तेस तक आते आते 75% तक पहुँच गया, यह जो आकड़ा जिस रफ्तार से बढ़ रहा है, क्या माना जाए, इसको शुप संक्यत की त काफी महत्वपूर्ण है, देखें, हमेशा से ही जो पाठिक्रम चुनने की बारी आती है, और जब कोई छात्र जिसने अच्छी पढ़ाई करी है, कॉण्वेंट स्कूल से पास आउट रहा है, वो आम तोर पर कृशी जैसे विश्यों को कम ही चुनता रहा है, और अब जब कॉण्वेंट से पास आउट स्टूडेंट 20-25 लाग रुपए लगा कर विदेशों में जा रहा है पढ़ाई करने के लिए, तो आप यह समझ सकते हैं कि आने वाला जो भविश्य है, उसमें बहुत डिमांड बढ़ने वाली है, और यह सब को समझ में आ गया है, सरकार की त देख रही है, फार्म प्रिन्योर मतलब अब हम सिर्फ उगाना ही नहीं चाहते हैं, बलकि हम उसका प्रसंस्क्रण भी करना चाहते हैं, हम उसकी मार्केटिंग भी करना चाहते हैं, और उसके फार्म को बदल के और लोगों तक पहुँचाना चाहते हैं, जिसमें कम से कम मार्केटिंग करें और इसमें रिसर्च भी करें नई नई तकनीकी का इसमें समावेश करें और उत्पादन को भी बढ़ाएं और लोगों की जरुरत वाली चीज़ों को ना सिर्फ हम गेहूं चावल की पैदावार ना करें बल्कि और जो हमारी जरुरते हैं भवश्य की उनको हम पूरा करें उसके लिए ढ़ेश में भी बहुत सारी उन्वेस्टी जहां पे आधनिक और उनदत प्र characterization धी जारी हैं विदेशों में भी दी जारी हैं विदेशों में य्विदेशों में जो अत्याधनिक टकनीकी यका समावेश करके लोगों को आकर्षित पर रही ह किसानी उनके होती है और चाहते हैं कि हम अपने अपना जो यह काम है उसको और अच्छे तरीके से कर सके हैं और या फिर जो लोग शोद करना चाहते थे या अध्यापन के शेत्रे में जाना चाहते थे वही आमत्वर पर इस विशय को चूज किया करते हैं लेकि अब कोई हैं एक तो पर्यावरण की चुनौती है है हम देख रहे हैं कि मौसम लगातार बदल रहे हैं और दूसरी एक बढ़ती बढ़ी हुई जनसंख्या तो अपने जनसंख्या का पेट भरना ही है हमें साथ में हमारे आसपड़ोस के और देश हैं मित्र देश हैं उन तक भी पहु जाने से पहले विदेश जाना हो घूना ओ या उन्हें देखना ओ या पढ़ना हो यह विदेश हमेशा से अट्रैक्ट करते हैं हमको क्या यह जो आख्ला मेने भी बताया कि पढ़ाई के लिए जाने वाले चात्रों का है यह उसके इर्दगिर तो नहीं है हम इस तरह का कोई खत्रा तो नहीं ले रहे हैं, सब एक्रेक्शन में मुपाश में बंद के, छोटा सा जवाब हैं ब्रिक पर जा रहा हूं वहां से वापस जरूर आएंगे, क्योंकि उनको अपने भारत देश में बहुत सारी संभावनाय दिख रही हैं, हाला कि यह हमेशा से यह option रहता है, कई सारे देश हैं, कनाडा है, जर्मनी है, जो अपने यहां पर्मानेंट रेजिजेंट्शिप भी ओफर कर रहे हैं, क्रिश ब्रेक के बाद जब लोटेंगे, तो चर्चा को आगे से यहीं बढ़ाएंगे, और आप जानते हीं, आज का शो आपके लिए देखना must watch है, क्योंकि बात आपके अपनों की है, आपके अपने बज्चों की है, उनके future की है, छोटा सब ब्रेक, जल लोट रहा हूँ धंड में जब सर्दी जमा देती सब के हाल, सब छुप जाते अपने अपने घरों में, तब बाहर निकलता सिर्फ एक इंसान, भरने के लिए हम सब का पे, खून को पसीने की तरह देता बहा, ठक जाता, छुलस जाता, हो जाता बीमार, तब उसकी सेहत का ध्यान रखता सिर् डीडी किसान देखिए स्वस्त किसान, शनिवार शाम छे बजे लाइव, सिर्फ दूर दर्शन किसान चैनल पर जाता बहार भी ट्रेंड होते रहे हैं, कुछ-कुछ कोर्सिस के लिए भी जाते हैं, समय समय फेलोशिप की बाप भी आप कर रहे थे, सर्य एडवांस टेकनिक को कितना समझना जरूरी है हमारे लिए, क्यों कि हम तो खेती को emotion मानते हैं, एहसास मानते हैं, क्या इन एहसासों में इस टेकनिक का तड़का लगाना जरूरी हो गया, ये समीकी डिमांड़े से, डग्रोर हश्च्वर्दर? अगर उपलब्ध है उस तक्नीकी को हम अपने यहां लाएं और हम अपने किसानों के मदद के लिए यहां के खेती के परिवेस के लिए उसको हम परिमार जित करें, यानि उसको हम थोड़ा मोडिफाइव करें जिससे की वह जो तक्नीक है वो हमारे किसानों के लिए अधिक से अधिक उपयोगी बने जहां तक हम करसी सिक्षा की बात करते हैं जो हमारी अभी नियू और नेशनल एजक्वेशन पॉलिसी आई है 2020 में इसका भी हमें जो मुख्य उद्देश से है सबसे मुख्य उद्देश ये है कि सिक्षा जो होनी च जब कोई भी संस्थान या कोई भी विश्विद्याल है अगर रिसर्च आधारित होता है यानि अगर अनुसंधान आधारित अगर वो सिक्षा हम अपने चात्रों को देते हैं तो सिक्षा की गुनवत्ता हमें बढ़ती है उसके साथ साथ हमारी सरकार जो है मारे सारे इसकी जो भी अच्छी से अच्छी इनवर्सिटी है उनके साथ आप अपना लिंकेज बनाए उनके साथ आप अपना तकनीकी सहयोग बनाए और उनके साथ भी हम मिल के भी हम कई बार हम सिक्षा देते हैं जैसे उदारन के लिए मैं बताऊंगा हमारा जो भारतिय करशियन सं हम लोगों ने बिशू की कई इसी इनिवर्सिटीज हैं, उनके साथ हमने टाइः आप किया है और हम उनको दूएल डिगरी देते हैं, यानि जो छात्र हमारे संस्थान में जिनका एडमिशन होता है, उनको हम एक डिगरी अपने Sंस्थान की भी देते हैं, और दूसरी डिगर जैसे हमारा एक Western Sydney University के साथ हमारा एक dual degree का program है तो जो हमारे चातर हमारे यहां undergraduate courses में जो हमारा चार साल का होता है BSC Agriculture या BT in Biotechnology और इस तरह के अनएक courses है BT in Agriculture Engineering या in Community Science इन चातरों के लिए यह भी एक मौका होता है कि वो तीन साल की सिक्षा हमारे यहां करेंगे और एक साल की सिक्षा जो है वो विदेश की University में करेंगे वो आपी तेय करते हैं सर कहां जाएंगे किस विश्विद्यालय में जाएंगे कुछ विश्विद्यालियों के साथ हमारा एक tie-up होता है जैसे उदाहरन के तौर पे मैंने बताया Western Sydney University के साथ, जिनके basis पे हम उनको dual degree देते हैं, यानि उनको हमारे संस्थान की भी degree मिलेगी, और हमने उनको जो जो courses परहाएं हैं, जो बाहर का भी स्विध्यालय होता है, वो इन courses को mapping करते हैं अपने उनके यहां की degree के साथ, और जब equival of certificate यानि जो हमने परहाया है, वो उनका जो पाठिक्रम है, उससे अगर दोनों समान है, उस basis पे वो वहां की भी एक degree देते हैं, जैसे हमारे यहां से कोई छात्र करता है, तो चार साल के अंदर उनको हमारे यहां का B.Sc in Agriculture मिलेगा, और वहां का B.Sc in Biology, वो broader degree है, उन छात्रों के लिए एक और जो फाइदा होता है, कि वहां जाके अगर वो master's करना चाहें, तो सिर्फ एक साल में master's कर सकते हैं, जैसा हम integrated master's course करते हैं, यानि पात साल के अंदर उस छात्र को तीन degree मिल जाएगी, एक हमारे संस्थान की degree मिलेगी, B.Sc in Agriculture और Biotech और Engineering, उसको उस संस्थान क कि एक B.S. in Biology मिलेगी, और वहां से एक साल, और अगर वो छात्र वहां विदेश में रहता है, तो उसको वहां से भी master's in this subject मो करना चाहें, उसको degree मिल सकते हैं, कितना फर्क लगता है सर, पाठिक्रमों में, आप वहां की भी बात कर रहे हैं, यहां की बात कर रहे हैं, इसलि यह equivalence है, उनको वह एक साल में सिर्फ जैसे हम चात्रों को यहां skill development का course करते हैं, एक साल के दौरा, तो हम यह चाहते हैं कि वह चात्र skill development का course यहां ना करके, वह विदेश में एक साल किसी जैसे food processing industry के साथ वह course करें, या इसी तरह के किसी और भी जहां भी जिस एडिया में व कर सकते हैं, जैसे जो हमारे engineering के चात्र है, जो bio technology के चात्र है, वो drug designing में कर सकते हैं, या कुछ और भी विशय में वो कर सकते हैं, तो जितना आपने पढ़ाया, उसके आगे की कहानी वहां शुरू होगी, हमारे में कुछ दूरूस्त नहीं करेंगे, जी हां, परहाई जो theory प opportunity और भी खुल सकती है, जो क्रसी है, अभी समरे सारे co-panelist ने कहा, कि क्रसी को अब हम सिर्फ food तक सीमीत ना रखे, पहले हम क्रसी का मतला हम समझते हैं food, अब जो क्रसी है, यह बहुत सारा raw material देता है industry के, सपोज हम fiber की बात करते हैं, हम cotton की बात करते हैं, तब तक भी यह मे material देता है pharma industry, जिसमें अभी बहुत सारी scopes बची हुई है, हम nutraceuticals की बात करते हैं, यानि जो हम food खा रहे हैं, उसमें फार्मा सिटकल की भी उसमें बहुत सारे घुन उसको है, जो हम nutraceuticals का market काफी बर रहा है, मैडम हमारी अभी जो organic farming है, या natural farming है, या ऐसे farming जो बिलकुल specialized तरीके से farming करते हैं, इन सब का market काफी बर रहा है, और market की जब हम बात करते हैं, तो सिर्फ हम Indian market की बात नहीं करते हैं, अब हमें global market को देखना है, और global market की जो भी demand है, उसके raw material हम किस कम कीमत में अगर हम पैदा करके भेज़ते हैं, तो हमारा agriculture है, तो तस्वीर के कई रंग ह जो आज लौक साब यहां बता रहे हैं, सर अभी समय और है, फिर मैं आपको भगा दूँगा, तो फिर और हम बाते इस तार से करेंगे, रहताश मेरी साथ हैं, तो रहताश जोक्टर हर्षवदन जितनी बाते समझा रहे हैं, तो आप छात्रों के बहुत नजदीक रहते हैं छात्रों में रहते हैं, तो यह बातें, छात्रों को पता हैं कि किस तरह के पड़ाई यहां, फिर आगी की पड़ाई वहां, फिर कितने अवसर सरजित हो रहे हैं, कई नए व्यवसाई की तरफ बढ़ सकते हैं, यह aware हैं छात्र, यह जो data मैंने बताया था अविनारश को break से पहले क्या यह और उसी और निशारा करता है जी बिल्कुल सही का जैसा कि सर्ण ने बताया कि जो ऐसे प्रोग्राम सलाई जा रहे हैं हमारे इंट्रिटूट आई राई के दुआरा भी और भी जितने भी जो युनिश्टीज है जो आई सियर के एंडर में उनके दुआरा भी प्रोग्राम सलाई जाते हैं जिसके तुरू टाइब करते हैं इंट्रिटिज के दुआरा और उसके बाद में वहां पे जैसे एक प्रोजेक्ट आया था इसी आर का तुथाउजेंट सेंटीन में नाहे नैशनल एग्रिकल्चर हाइर एजुकेशन प्रोजेक्ट जी और उस उसके बाद में मैं परसनली उनसे मिला था कुछ स्टुडेंट्स थे जहां से मैंने ग्रेजुशन की थी तो उनके अंदर तो स्किल डवलप्मेंट हुआ वह यहां के जो चातर से उनसे कुछ बहतर दिखाई दे रहा था वह ऐसी तकनिक वहां पे सीख कर आये थे नहीं नह नहीं पर हमारे बारते किसानों को उस तकनिक से किस परकार से लाद आए तो अभी भूत हो गया आप वैसे ही जान के भाई यह तो विदेश्ट है यसे गावं में कोई बाहर मेट्र सिटी का पहुच जा तो वैसे इंप्रेस हो जाता है वैसा तो नहीं था नहीं वाकर ही मैं थे वो भी काफी उससे इंस्पाइर हुए और क्योंकि उसके लिए जो ओजीपी है उसकी रिक्वाइड होती है जो टोप बच्चे थे उन्हीं को मौका मिलता है तो वो भी उसके बाद में मैनत करने लगे ताकि हम भी एक बार जाके आए और चीजों को सीखे और वापीस आ आती है क्या जो हमारी देश की सत्ता जिनके हाथ में हैं जो काविज हैं उस पर जो देश को चला रहे हैं यह उनकी सोच को भी इंगित करती है यह बताती है कि देखी क्रिशी के प्रतिERS ॹ्रुभी आप हमारा नजर्या बदल गया है हम सकारात्म्त होने लगे है और समझने लगे हैं कि क्रिशी फाइदे का सौधा है जो अब तक नहीं समझाया जाता और सिर्फ कहा नहीं जाता है अब तो आप जानती हैं सिर्फ एसी रूम में बैटके चर्चा नहीं होती बलकि उसको उसी हिसाब से तयार किया जाता है जो किसानों की requirement है यह उसी और इशारा करता है जिस बदलते भारत की में बात कर रहा था जी बिलकुल बिलकुल उसी प्रकार जैसे इनोंने सर ने कहा कि अब यह सिर्फ क्रिशी एक raw material का सोर्स है हमारी पूरी industry के लिए तो जब हम सोचते हैं कि किस प्रकार कौन सी skills लेने के लिए सबसे जादा बच्चे जा रहे हैं टेक production का तो उसमें हमें येल्ड भी बढ़ानी है हमारी मिटी की उरवर्ता भी बढ़ानी है साथी साथ पानी को भी बचाना है ठीक है तो एक मैं और चाहूंगी कि आज कल कारबन की काफी बात हो रही है कारबन क्रेडिट को लेके जिसमें क्रिशी के अंतर गट क्रिशी में इसको कहा जाता है, जो पैसे आने हैं, जैसे जो बच्चे अग्री बिजनस पढ़ने जा रहे हैं, उनको इस प्रकार के इस्यूस के बारे में समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि ताकि जो भी कंपनीज हैं, जो यहां काम कर रहे हैं, जो किसानों के साथ जुड के, कार्बन प बाहर से आना बहुत जरूरी है, इन सब चीजों को लेकर हम लोग और भी गवर्मेंट के जो मैंडेट्स हैं, और गानिक अग्रिकल्चर के, डिजिरल अग्रिकल्चर मिशन के, वो सब हम बच्चे जो जा रहे हैं पढ़के, वो सपोर्ट कर पाएंगे, आपने बाहर से परिवर्तन पर काम करते हैं, तो मुझे एह एहसास हुआ, कि अगर हमें इस पर काम करना है, तो हमें जमीनी तोर पर काम करना पड़ेगा, और फिर जिसको मैंने कहा था, Multidisciplinary Skills, Social Skills भी, Scientific Skills भी, Cultural Skills भी, भारत एक बहुत ही unique देश है, सबसे अजीज देश है हमारे दिल में, तो तो उसको सेफ करने के लिए हमें, उनके साथ मिलके, उनके तुर तरीकों खहारे मिलकित वी जेह जिसको ट्रैडिश्टी नॉलेज मिलकिते बाहर की कंपनी आती हैं, बहार की कंपनीज आती हैं, समझती है, री States करती हैं, और किसी प्रकार से कभी ले भी जाती हैं. जिसको बोला जाता है इंडिकेटर तो हमारे जब यहां की लोग पढ़ेंगे और समझे कि अंतराश्ट्री स्तर पर भारत को किस द्रिष्टी से देखा जा रहा है भारत के खादेपदार्तों जो एक्सपोर्ट हो रहे हैं वहां पर क्या चेनौतिया आ रही हैं और जमीनी का एक हमें एहसास होता है कि यह चाहिए साथ में एक साथ साथ तो यह सब और तरीके समझ के जिस परकार से मैं भी उसी चीजों को लेकर आई हूं और मैं चाहती हूं कि जितने भी बच्चे यहां से जाएं वह इस पढ़ना है लेकिन लौट कराना है अविनाश ब्रेक पर जाने से पहले आपी के पास मैं आता हूं तो जिस तरह की बाते होती हुई नजर आ रही है क्या ये हमारी पर्मपरागत कर्शी को कहीं गौड करने का खत्र ह depths तो महसूस नहीं करें हम एड़वांस एडवांस एडवांस की बात कर रहे हैं लेकिन मुझे ये जरूर समझ में आता है कि हमारे सामने जो भविश्य की चुनौतियां हैं उसके लिए हमें अत्याधनिक तौर तरीकों को अपनाना पड़ेगा और उसके हिसाब से हमें थोड़े बदलाव जरूर करने पड़ेंगे और तभी हम अपनी चुन के बात हो हमेशा सही तो अब हमें ये भी ध्यान रकना होगा कि कृष्य का जो हाला है वो जैसा सहर भी बता रहे हैं कि सिर्फ उगाना सिर्फ फछल उगा लेने भर तक कही नहीं रह गया है कृष्य का दैरा बहुत व्यापक हो में हमें लगता था और हम हमेशा ये बात करते कि खृषी पर अत veramente निरभरता है जहन संक्या की लेकिन अब हमें ये समझ में आने लगा कि नहीं हमें और बहुत भड़ी आबादी को हम इसमें शामिल कर सकते हैं और हमें और लोगों की जहुरद है और हमारे देश में बहुत सारे जैसे ICRI संस्थान है इग्नु करा रहा है अलहाबाद में जो इंस्ट्यूशन्स हैं वो सारे अत्यादुनिक और इस तरीके की शिक्षा करान करें हैं उसके उन कॉलेजेज और इंस्ट्यूशन्स में जो सरकारी अनुदान है उसकी राश्ची भी बहुत बढ़ चुकी है और पहले के तुलना में 400-500 प्रतिशत तक बढ़ चुकी है तो अब शात्र जो हैं वो इसमें एक बड़ा करियर देख रहे हैं और इसमें मल्टिनेशनल क करने का भी अपॉर्चनिटी वो देख रहे हैं कि सिर्फ मैं इसमें खेती किसानी में नहीं रहूंगा इसमें शोदकारे में नहीं रहूंगा बलकि जो एक सपना देखता है कि एक ब्लू कॉलर टाइप जॉब के लिए या फिर मल्टिनेशनल कंपनी में मैनेजमेंट का काम है और सारी चीजियों का जो सपना देखता है दूसरे जी यह जैसे सरकारी बहुत सारे स्कीम है इसे get वे उसमें की जुरुत है तो वह सारे ट्रेंड लोगों की जॗरत है कि कैसे इन वह औरर देए जॐ पढ़े लिए उस शेर कर इस चेत्र में जो ठेंड लोग हैं उनकी काफी ज़ुरत है चीक है तो वह इस्पर्टीज के लिए हमको बाहर जाना होगा विश्वास है आप हमेशा से मेरे साथ है ब्रेक के उस बात मिल रहा हूँ आप फसल में कीट लगा हो या कोई बीमारी पशुपालन में हो कोई दिकत या चाहिए कोई जानकारी फोन उठाएं नमबर मिलाएं और कहें हलो किसान हेलो किसान, हेलो किसान, हेलो किसान, सोंबार, बुद्धवार और शुक्रवार, शाम छे से साथ बजे, सिर्फ डीडी किसान पर तो आखरी कुछ मिनट इस चर्चा के, ब्रेक के बाद आपका सुआगत और ये कुछ मिनट बहुट सारगर्भित होने वाले हैं, बहुत प्रासंगी के आज चर्चा के लिए, तो आपको मेरे साथ कुछ मिनट का साथ और निभाना है, सबी खासमा लगाता है, मिली साथ बढन न वहां अवसरों का पैदा होना और वहां के लिए ललाईत होना एक बड़ी वज़े है सर एक्जेक्ट कांसेप्ट क्या है दिखे जब हम फार्म टू फोर्क की बात करते हैं तो इक्ष़ली यह complete value chain होता है complete value chain means from production to consumption जहां farmer इसको produce करता है फिर वहां पे आते हैं कि produce करने के तरीके क्या-क्या होते हैं जैसे वहां भी अलग-अलग concept आता है जैसे एक concept आता है gap good agricultural practices जहां हम बाहर के मुलकों की बात करते हैं जैसे आपने यूरोप का नाम लिया वहां यूरोप gap आता है इंडिया ने भी अपना इंडी gap बनाया है तो एक तो हमें हुआ जब हम production system को किस प्रकार हम modify करते हैं जिससे जो हम produce करते हैं वो quality produce होता है वो safe produce होता है खास करके यहां पर मैं थोड़ा vegetables और fruits की भी बात करना चाहूंगा क्योंकि जब हम food की बात करते हैं तो एक diversified food का हमारा basket होना चाहिए और यह diversification इंडिया में भी हो रहा है और globally भी हो रहा है और अभी अभी एक report भी आई है जिसमें यह कहा गया है कि जो इंडिया का जो food का system है consumption की अगर हम बात करें तो यह पूरे बिश्व के लिए सबसे अची चीज है यानि जिस प्रकार से हम अपने food को consume करते हैं अगर यही अगर पूरा बिश्व करें तो अभी जो earth है इसका सि efficient होगा क्योंकि यहां बहुत सारी बात हमने climate change की भी बात करने हैं लेकिंग जो बाकी मुलकों का जो food का consumption pattern है चुकि वो लोग non vegetarian food को जादा यह करते हैं उसमें जादा energy लगती है उसके लिए हमें ऐसे ऐसे और भी अर्थ बनाने होंगे एक चीज तो हम यह भी ध्यान देना जैसे processing जब हम उसको process करते हैं तो किस प्रकार से अच्छे तरीके से हम process कर रहे हैं उसमें जो हम preservatives डाल रहे हैं वो हम किस प्रकार से डाल रहे हैं और उसका अंतिम steps जो होता है जैसे retailing या supply chain management supply chain management जो बड़े-बडे stores होते हैं उनको farm से कैसे supply किया जाता है और फिर वो retail stores जो हमारा consumer होता है उसको दिखता है एक बात मैं इंडिया के संदर में यहां और कहूंगा कि जब हम Indian system की बात करते हैं तो हमारा हमेसा उद्देश यह होता है कि जो भी पैसा consumer खर्च कर रहा है किसी भी produce को खरीदने में उसमें जो हमारा producer है यानि जो हमारा farmer है उसको कितना म जो कितना हम उसको बढ़ा सकते हैं जिससे हमारा farmer भी benefit होगा और उसी विश्वास पर वो consumer को एक quality produce दे सकता है यहां पे चर्चा हुई कि हम जो हमारे product होते हैं कई बार उसमें बिदेशों में जब जाता है export market में तो हम पेस्टिसाइड की problem आती है पेस्टिसाइड की problem आती यानि जो global market है तो वहां जो हमारे limit है उस limit में हम किस प्रकार से अपने food को produce करेंगे जिससे हमारी food की जो demand होगी पूरी globally होगी और quality food दूसरी एक चीज में थोड़ा सा और बताना चाहूंगा कि जो food है यह based on tradition, customs, लेकिन जो modernization होता है उससे भी change होता है हम बहुत सारे food को अपने यहां खा रहे हैं जो पहले बाहर था जैसे avocado है उसी प्रकार से kiwi है उसकी demand हमारे यहां बढ़ रही है हम उन चीजों को production कर रहे है कमलम है जो dragon fruit है लेकिन हमें भी ऐसा करना है कि जो हमारे food है जो indigenous food है जैसे अपना बेल है जैसे अपना आमला है जैसे अपना बेर है उनको हम किस success के साथ हम बाहर के market में उनको आमला candy या आमला के दूसरे product के रूप है तो थोड़ी थोड़ी बाते हम आगे बढ़ाएंगे और रोहताश भी मेरे साथ है तो रोहताश चात्रों से जब आप 1-2-1 करते हैं इंट्रेक्ट करते हैं और आपकी तो बड़ी fan following है चात्रों में मैं पता है मुझे तो चात्र क्या बोलते हैं कौन से course उनको ज्यादा attract करते हैं कौन से universities हैं कौन सी countries हैं जहां जाना उनकी पहली priority होती है जैसे कि पहले तो हम अगर बात करते हैं कि इंडिया में तो जो हमारा IRI जो इंस्टिटूट है नहीं जी वहां पे PG के थुरू यहां पे आना बहुत पसंद करते हैं और सब की priority में रहता है बट उसके बाद में अब थोड़ा थोड़ा जैसे कि हम यहां पे भी देख रहे ह किया हो आप चाहे हमारे ही एक डिविजन अगरोनोमी उसी में हमारे सीनियर थे वह फुल ब्राइट एक फेलोसिप होती है जो 350 केंडिडेट्स को मिलती है पर एयर तो उसके थुरू वह बाहर यूएस से गए और six month की उन्होंने वहां पे इंटर्सिप की साथ में अपनी PhD क साथ में रिसर्च वर्क जो उनका था वो यहीं पर उनका ट्राइल था बट वह एडवांज जो टूल्स थे वह वहां पर सीके और उनको एपलाई करके अभी उन्होंने अपना सेमिनार प्रजेंट किया था तो मतलब उनका वर्क था तो यहां पर वर्क कर रहें उनसे करते हैं कि आप भी कुछ एडवांज टूल्स सीखने के लिए एडवांज और टेक्नोलोजी सीखने के लिए एक बार ज़रूर आप विदेज आए और उसके लिए ICR भी फेलोशीप प्रोइड करता है और भी बहुत सारी फेलोशीप्स है जैसे कि मैं बात करूँ खोरोना एक फेलोशीप है जो 6 months के लिए अगर हम इंट्रेंसिप करने जाते हैं तो 50 students को per year वो मिलती है इसी परकार से अनेक फेलोशीप है और हम वहां पे directly professors जो होते हैं ब वो तबी उनको लगना चाहिए कि real में ये work करना चाते हैं हमारे साथ मिलकर उनको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि US के वल इसलिए आना चाते हैं कि गोमने के लिए उनको real में ऐसा लगना चाहिए कि हमारे साथ आएंगे lab में काम करेंगे सीख के जाएंगे और वो आगे जो ब बढ़ाना है मेरे साथ चाय भी हैं तो चाय असल में हम जो टेक्निक के development की consistency की बात करते हैं और साथ में जब हम बात करते हैं ग्लोबल food security की इनके लिए क्या advance खेती करना advance liver पर पढ़ाई करना जरूरी है और अगर जरूरी है तो यह विदेश यूनिवर्स्टी जो है वो इसे फुल्फिल कर रहे हैं देखे food security की बात करते हैं तो future को आगे भविश्य को दिमाग में लगना बहुत जरूरी है क्योंकि हमें पता है कि जलवाईयों परिवर्तन से होने वाले प्रभाव और दुष्प्रभाव बहुत बड़े तोर पे हमारे किसानों को और पूरे विश्व के मतलब security को अफेक्ट कर रहे हैं तो हां मैं यह कहूंगी कि विदेश में जाने से जो technologies हैं चाहे वो research technologies हैं जो आपको उस प्रकार के बीच बनाने के में मदद कर रहे हैं जो कि आगे जाकर जो जलवाईयों में परिवर्तन हो रहे हैं उनको बैर करने की एक हिम्मत देगी दूसरी चाहे वो चाहे वो प्रिसेशन अग्रिकल्चर हो जहां पर जितना फर्टिलाइजर जब चाहिए जितना पानी जब चाहिए जितना पैस्टिसाइज जब चाहिए उस प्रकार अप्लाइब कर सके तो यह जो emerging technologies है data है satellite mapping है remote sensing है GIS mapping है इस प्रकार के जो बहुत सारे technological understanding है जो हमें input cost लागत कम करनी है हमें उपजाओ शक्ति बढ़ानी है और हमें उपज बढ़ानी है इन सारी चीजों को लेके मेरे ख्याल से काफी कुछ जो शोध हो रहे हैं इंडिया से बाहर वो students काफी उसमें सीख के वो skills वापिस ला सकते जिनकी बहुत ज़ादा जरूर वो कौन सी universities हैं कौन सी countries हैं जो ज्यादा attract कर रहे हैं जी देखे सबसे ज्यादा जो शात्र हैं वो अगर विदेश में जा रहे हैं तो Canada, Germany और US को prefer कर रहे हैं क्योंकि वहां काफी आसानी से scholarships भी मिल जा रहे हैं students को और जैसा मैंने पहले भी बताया कि वो अपने हां शात्र कर रहे हैं तो बहुत सारे ऐसे प्रोचाहन दिये जारे हैं देशों के द्वारा वो शात्रों को अकर्शित कर सके दूसरी चीज यह कि शात्र भी अब यह समझ चुके हैं कि सबसे ज्यादा अपॉर्चनटी अपने देश में ही है देखिए इसका दो फायदा है एक तो मतलब आपकी कुछ नया करेंगे कुछ रोजगार आप श्रिजित करेंगे दूसरों के लिए और लोगों को व्यवसाय देंगे व्यवसाय को बढ़ाएंगे वहां पर नौकरी पाने के लिए पढ़ाई हायर स्टडीज मैंने बहुत कम शात्रों से बात करते हुए यह सुना कुछ सालों पहले आइटी डेली से पासाओ टेक समस्तिपूर बिहार के किसान है और उन्होंने आइटी डेली से पढ़ाई पूरी की और फिर माइक्रो फैनेंस सेक्टर में वह लगे और उन्होंने महां से कुछ पैसे अच्छे कमाएं वापस वह समस्तिपूर गया है उन् किराय पे जमीन ली और वहाँ पे आजकल उनका फल का खेती कर रहे हैं और लीची और केले आम बहुत सारा वो उगा रहे हैं और क्यूंकि उन्होंने उसकी शिक्षा लीवी है और उनको वो अच्छे तरीके से अवेर हैं कि उनकी चीजों का प्रोडक्शन कैसे हो सकता है कहां वो डारक्ट वीदेशों में भेजते हैं अपने फलो को अच्छा इसका फाइदा यह भी होता है कि वीदेशों से जब आप पढ़ाई करके आते हैं तो आप AI टेकनोलोजी का कैसे इस्तमाल करके क्रिशी में आप आसानी से कर सकते हैं ड्रोन टेकनोलोजी का स्प्रिंक्लर यह जो चीजें हैं आधुनिक हम विलेशों से ही सीखिए और अपने हैं उसको हम अच्छे तरीके से इस्तिमाल कर रहे हैं तो वह कौन-कौन से नए-ने आधुनिक यंत्र हैं तकनीक है तरीके हैं जिनका हम प्रयोग करके और अपने देश में हम खेती किसानी को बढ़ावा द लेकिन खाब बहुत बढ़े हैं इने खाबों को पूरा करने के लिए हमें कोशिश ये भी बढ़ी करनी होगी लेकिन कारिकर्म को मुझे समिटना है समिटने से पहले आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया आपने समय निकाला चर्चा में आए थैंक्यू सु वह हैं तो आपके यूट्यूब चैनल के जरीए आप देख सकते हैं और देखेगा बताईएगा समझाएगा कि कैसा लगा और आप कॉमेंट जरूर करेगा मुझे आपके कॉमेंट का भी सब्री से इंतजार रहता है देखते हैं डीडी किसान